इंटरनेशनल न्यूज़ है, विश्व का सबसे ऊँचा पुल। देखिए, विश्व का सबसे ऊँचा पुल ये कैसा पुल है? <clears throat> ये पुल है सड़क पुल। ऐसे तो विश्व का सबसे ऊँचा पुल कहाँ पे है? फ्रांस का मिलाओ बाइकॉट दुनिया का सबसे ऊँचा पुल माना जाता है। ये कौन सा पुल है जो चीन ने बनाया है? ये सबसे ऊँचा सड़क पुल है, यानी कि विश्व का जो सबसे ऊँचा पुल होगा वो कौन सा होगा? रेलवे पुल होगा। तभी तो सड़क पुल को नहीं, ये चीन का जो सबसे ऊँचा सड़क पुल है ये विश्व का सबसे ऊँचा सड़क पुल है। चीन ने और एक कारनामा किया था, लंबा कांच का पुल बनाया था। तो ये सब चीज़ें अब इरिलेवेंट हो चुकी हैं, दिसंबर 2016 की न्यूज़ है, तो आप अभी के लिहाज से तो उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जो एग्ज़ाम होने वाला है। फिर भी खुदा ना खास्ता पूछ ले तो एक बार दिमाग में बना रहना चाहिए कि चीन ने विश्व का सबसे ऊँचा सड़क पुल बनाया था। कहाँ पे? बेईपान नदी। इससे अधिक इसमें रिलेवेंट न्यूज़ नहीं है। बाकी कुछ ऐसी स्टैटिक न्यूज़ है, जैसे भारत में चिनाब नदी पर प्रस्तावित, अभी प्रस्तावित है ये मेहराबदार पुल यानी कि आर्क ब्रिज, ये सब दुनिया का विश्व सबसे ऊँचा मेहराबदार पुल होगा। ये विश्व का सबसे ऊँचा रेल पुल भी होगा। तो ये स्टैटिक न्यूज़ है, वर्षों वर्ष ये आपके काम आएगी। अब प्रथम दृष्टि से विश्व का सबसे ऊँचा पुल मिलाओ अभी हमने डिस्कस किया फ्रांस का है। और चीन का जो डनियांग कुलशान ब्रिज है ये प्रकृति का सबसे लंबा, किसी भी प्रकृति का सबसे लंबा पुल है। ऊँचा और लंबा ये सब थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा आप, Long bridge and highest bridge, ठीक है, ये एकदम स्टैटिक चीज़ है। विश्व का सबसे लंबा सड़क पुल थाईलैंड में बांगना एक्सप्रेसवे है। स्टैटिक न्यूज़ है, हमेशा काम आएगी, इसको नोट कर लीजिएगा एक बार में। देखिए आगे आते हैं, चीन के गुइझोउ प्रांत स्थित नजीहे पुल विश्व का सबसे ऊँचा रेल पुल और मेहराबदार पुल है, याद रखेंगे इसको। सब स्टैटिक न्यूज़ है इसमें। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां 2016, इसका ये काम क्या है? स्वीडन की एक संसद, जो स्वीडन की संस्था संसद है, स्वीडन की स्टॉकहोम, अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुसंधान संस्थान यानी कि Stockholm International Peace Research Institute SIPRI, ये क्या करती है? दुनिया में कौन लोग हथियार आयात करते हैं, निर्यात करते हैं, डिसआर्मामेंट से रिलेटेड काम करती है। इसने एक रिपोर्ट निकाली थी, अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां, trends in international arm transfer 2016। देखिए 2016 में किसने कितना आर्म ट्रेड किया, मतलब किसने कितना इंपोर्ट किया शस्त्रों का, उससे रिलेटेड ये न्यूज़ थी। तो बहुत ऐसी तो न्यूज़ नहीं थी कि अब पूछी जाए, हाँ बहुत बुरी किस्मत होगी तो पूछ लेगा, क्योंकि 2017 से रिलेटेड जो न्यूज़ होगी अब वो आ जाएगी जल्दी ही। विश्व के शीर्ष पाँच शस्त्र आपूर्तिकर्ता देश यानी कि जो सप्लाई देते हैं उनमें अमेरिका नंबर एक पर है, रूस नंबर दो पर है, याद रखेंगे। और निर्यातक में भारत नंबर एक पर है, बस इतनी सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सऊदी अरब सेकंड नंबर पर है, पहले सऊदी अरब नंबर एक पर था, इस समय भारत सबसे ज़्यादा हथियार आयात करता है।
देखिए, पाक जल डमरू मत्स्यन विवाद। पाक जल डमरू यानी कि पाक स्ट्रेट बोलते हैं। स्ट्रेट का मतलब होता है जल डमरू और गल्फ ऑफ मन्नार। ठीक है, लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन तो एकदम आप दिमाग में बैठा लीजिए। कच्चा तीवू आइलैंड है एक, इसको मैप में देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये कच्चा तीवू आइलैंड है, श्रीलंका के ऊपर, मतलब भारत और श्रीलंका के बिल्कुल मिडवे है। ये पाक स्ट्रेट है, ये गल्फ ऑफ मन्नार है। गल्फ थोड़ा बड़ा है। स्ट्रेट क्या करता है, दो वाटर बॉडीज के बीच जोड़ता है, गल्फ ऑफ मन्नार और बे ऑफ बंगाल को जोड़ता है पाक स्ट्रेट। पाक स्ट्रेट किसके किसके बीच में है? भारत श्रीलंका। हर परीक्षा में पूछा जाता है, पाक स्ट्रेट भारत और श्रीलंका के बीच में है, या ऐसे भी कह सकते हैं Palk Strait Gulf of Mannar और बे ऑफ बंगाल के बीच में है। ठीक है, अब आते हैं अपनी खबर पे। देखिए पाक स्ट्रेट हो गया, पाक बे हो गया, गल्फ ऑफ मन्नार हो गया, सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया। इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन, इसी का विवाद है। विवाद क्या है, एक कच्चातीवू आइलैंड है। आ, थोड़ा सा मैप में एक बार और चलते हैं। देखिए यहाँ पर तमिलनाडु राज्य है, ये जो यहाँ पर मछुआरे बहुत मछली मारने जाते हैं, तो मछली मारने में सीमा को लेकर के विवाद हो जाता है। हमारे मछुआरों को श्रीलंका वाले पकड़ ले जाते हैं, श्रीलंका वालों को हम लोग पकड़ ले जाते हैं, उनके जाल हम पकड़ लेते हैं नाव, और हमारी जाल नाव वो पकड़ लेते हैं। ऐसे ही कच्चातीवू आइलैंड था जिसको भारत ने श्रीलंका से समझौता करके उसको सौंप दिया। वास्तविकता ये थी कि कच्चातीवू आइलैंड, ये कच्चातीवू आइलैंड है, ये कभी भारत से बिलोंग करता ही नहीं था, तो एक जबरदस्ती कब्जे वाली बात थी, भारत ने इंदिरा गांधी के समय इसको वापस कर दिया था। तो अब तमिलनाडु वाले थोड़ा सेंटी होकर के इसको वापस मांग रहे हैं। ठीक है, तो न्यूज़ आपके लिए बिल्कुल इरिलेवेंट है। आपके लिए जो खबर थी जानने भर की वो मैंने बता दी। पाक स्ट्रेट कहाँ है, गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ है, कच्चातीवू आइलैंड कहाँ है, ये इतनी सी खबर पूछी जाएगी। अब ये खबर नहीं पूछी जाएगी जो न्यूज़ आई है। ठीक है, कच्चातीवू द्वीप सबसे संकट वाला, आपको द्वीप के बारे में बता दिया कहाँ पे है, पाक जल डमरू में, बंजर द्वीप है, फिर भी इसमें लड़ाई है। श्रीलंका के प्रधानमंत्री भंडार नायके और भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी में समझौता हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में, भारत ने इसको श्रीलंका को सौंप दिया था। हाँ, इसमें यह था कि इस द्वीप पर भारतीय मछुआरे आराम कर सकते हैं और अपना जाल वाल सुखा सकते हैं। अब अगली अंतर्राष्ट्रीय खबर पे आते हैं। जनवरी फरवरी की मैगजीन में क्या था, भारत और हिंद महासागर, Indian Ocean, Indian Ocean Rim Association, ये क्या है, हिंद महासागर रिम संघ। किस, कितने देश हैं? 21 देश। खास बात यह है कि देशों का नाम पढ़ेंगे आप इसमें तो इसमें पाकिस्तान नहीं आता है। हालांकि वो हिंद महासागर से टच करता है, लेकिन पाकिस्तान की अलग ही समस्या है, तो वो इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन में शामिल नहीं है। कौन कौन है? Australia, Bangladesh, Comoros, India, Indonesia, Iran, Kenya, Madagascar, Malaysia, Mauritius, Mozambique, Oman, Seychelles, Singapore, Somalia, South Africa, Sri Lanka, Tanzania, Thailand, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात एंड यमन। ठीक है, इतनी कंट्रीज हैं। पाकिस्तान इसका मेंबर नहीं है। क्या म्यांमार इसका मेंबर है? आइए फिर से देखते हैं। Australia, Bangladesh, Comoros, Bharat, Indonesia, Iran, Kenya, Madagascar, Malaysia, आप इसको पढ़ेंगे तो देखेंगे कि म्यांमार भी इंडियन ओशन का मेंबर नहीं है। तो बस आपको अब मैं, मेरा जो उद्देश्य था ये समझाने का उद्देश्य ये था, आपके दिमाग में ये फिट हो जाए कि प्रश्न पूछा कैसे जा सकता है। देखिए पाकिस्तान म्यांमार दोनों इसमें नहीं आए, घटना चक्र की मैगजीन है, लेकिन कितनी काम की चीज़ इसने लिखी है कि म्यांमार और पाकिस्तान दोनों मेंबर नहीं, इसने नहीं लिखा है, लिखा ये आपको इन्फ्रेंस ड्रा करना है, खुद से समझना है कि म्यांमार पाकिस्तान मेंबर नहीं है। प्रश्न इसी तरह का यूपीएससी भी फंसाएगा, यूपीपीसी भी फंसाएगा कि इनमें से कौन से country Indian Ocean Rim Association की मेंबर नहीं है। कौन है ये तो नहीं पूछेगा, पूछेगा कौन नहीं है। तो आप याद रखेंगे पाकिस्तान वगैरह नहीं, म्यांमार। मॉरिशस में इसका सचिवालय है, सचिवालय की लोकेशन याद रखेंगे। इसकी बैठक मॉरिशस में हुई थी अभी। इसमें क्या समझौता हुआ वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जनवरी क्या है, एक साल से ज़्यादा बीत गया, अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। जो भी इंपॉर्टेंट था इससे रिलेटेड वो मैंने आपको बता दिया। Time person of the year, अभी टाइम की हम लोगों ने मैगजीन डिस्कस की थी। अमेरिका की प्रतिष्ठित पत्रिका है, भारतीय प्रधानमंत्री मोदी को हिंदू रेडिकलिस्ट बोला, ये वो दुनिया भर का तमाशा किया। विजय शेखर शर्मा पेटीएम वाले को उन्होंने असाधारण व्यक्तित्व का दर्जा दिया। महात्मा गांधी पहले व एकमात्र भारतीय रहे जिन्हें time person of the year चुना गया था। इंपॉर्टेंट है ये। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब बताइए डोनाल्ड ट्रंप तक को time person of the year घोषित कर दिया जा रहा है, तो आप रिपोर्ट का मतलब समझ सकते हैं। हाँ, परीक्षा के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा मतलब भावुक होने का आवश्यकता नहीं। महात्मा गांधी का नाम याद रखिएगा, डोनाल्ड ट्रंप का याद रखिएगा। 2016 में time person of the year बने थे, 2017 में कौन बनेगा जैसे ही न्यूज आएगी देख लिया जाएगा। वैश्विक पारिश्रमिक report, ILO, Indian labour organisation, संयुक्त राष्ट्र की सबसे पुरानी संस्था जो संयुक्त राष्ट्र बनने से पहले ही बन गई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। अभी जो मैंने बोला एकदम ध्यान में आ गया होगा ना आपके। संयुक्त राष्ट्र की सबसे पुरानी संस्था जो संयुक्त राष्ट्र बनने से पहले ही आ गई थी, जिसका मुख्यालय है जेनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर, क्या नाम है उसका? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। अब ये सतत विकास एजेंडा में न्यूनतम असमानता को दर्जा दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं वो बिल्कुल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। दिसंबर 2016 की न्यूज़ है, जो न्यूज़ थी वो मैंने आपको बता दी। इन्होंने 2016 की कोई रिपोर्ट निकाली, उसका शीर्षक क्या था इस एग्जाम में बिल्कुल नहीं पूछा जाएगा, आप छोड़ सकते हैं। जनवरी फरवरी 2017 की मैगजीन है, उस समय के एग्जाम के लिहाज से महत्वपूर्ण थी तो मैंने लगा दिया था। देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में मैंने आपको बताया, हेडक्वार्टर जेनेवा में है, संयुक्त राष्ट्र की एकमात्र ट्राइपार्टाइट संस्था है जिसका गठन उन्नीस सौ उन्नीस में ही हो गया था। संयुक्त राष्ट्र आया उन्नीस सौ पैंतालीस के आसपास, तो आप याद रख सकते हैं सबसे पुरानी संस्था है। आईएलओ के निदेशक कौन है छोड़ सकते हैं आप, बहुत मन होगा तो याद कर लीजिएगा। जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2016 की रिपोर्ट है, अब 2017 की रिपोर्ट आ गई है, फरवरी की मैगजीन में आ जाएगी, डिस्कस कर लेंगे। अभी के लिए याद रखिए कि इसको institute for economics and peace जारी करता है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जारी करता है institute for economics and peace. नई, नया सूचकांक आएगा तो देख लेंगे उसको। इसका मुख्यालय सिडनी ऑस्ट्रेलिया में है।
और भारत का पिछले साल हाँ इधर बीच एक आध परीक्षाओं मैंने यूपी पीसीएस परीक्षाओं में प्रवृत्ति देखी है कि 2017 का अगर परीक्षा है तो 2015 का कोई इंडेक्स पूछ लेगा मतलब दो साल पहले का इंडेक्स पूछ लेगा। तो इसमें याद रखिएगा भारत को इसमें आठवां स्थान प्राप्त हुआ था वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में। उसके बाद आते हैं बीबीसी के सौ सर्वाधिक प्रतिभा प्रभावशाली महिलाओं की सूची। ये वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। किस लिहाज से? कि आपको जानना चाहिए कि महिलाएँ कौन थी। गौरी चिंदारकर। इन्होंने स्कूल इन द क्लाउड का अनुभव, भारतीय बच्चों में से एक हैं जिन्होंने स्कूल इन द क्लाउड का अनुभव प्राप्त किया था। याद रखेंगे, स्कूल इन द क्लाउड क्या है? एक अध्ययन प्रयोगशाला है जो ऑनलाइन संसाधनों के माध्यम से बच्चों को स्वनिर्देशित शिक्षा प्रदान करने क्लाउड से मतलब ही आप समझ सकते हैं, जिसका कहीं कोई जगह ना हो, ये इंटरनेट के माध्यम से शिक्षा दीक्षा। तो गौरी चिंदारकर याद रखिएगा, स्कूल इन द क्लाउड. फिर आती है मल्लिका श्रीनिवासन, इनका नाम है ट्रैक्टर क्वीन। क्यों? इन्होंने ट्रैक्टर की कंपनी को बहुत अच्छा चलाया, अपनी ट्रैक्टर कंपनी को। मल्लिका श्रीनिवासन याद रखेंगे। नेहा सिंह, ये लेखिका अभिनेत्री हैं, उन्होंने उत्पीड़न का विरोध करने के लिए महिलाओं को प्रोत्साहित करने हेतु मुंबई की गलियों में आंदोलन चलाया था। वुमेन एम्पावरमेंट पे इससे लिखने को आ जाए तो कोई जरूरी नहीं है कि आप कादम्बिनी गांगुली से शुरू करें। अरे जो वर्तमान में प्रसिद्ध हैं, अब ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको कादम्बिनी गांगुली, सरोजिनी नायडू, फ्लोरेंस नाइटिंगेल यही सब लिखना है। अरे गौरी चिंदारकर भी लिख सकते हैं, मल्लिका श्रीनिवासन, नेहा सिंह भी लिख सकते हैं। जब आप पढ़े रहेंगे तो ये सब चीज़ें लिखेंगे तो ना मार्क्स अच्छा मिलेगा। ट्रस्ट मी, कंटेम्पोरेरी एग्जाम्पल लिखेंगे बहुत अच्छा मार्क्स मिलेगा। आपको एक और चीज़ बताता हूँ, वुमेन एम्पावरमेंट का केस है और निगेटिव में लिखना हो तो आप बता सकते हैं कि देश को पहली महिला राष्ट्रपति मिलने में कितने साल लगे। प्रतिभा पाटिल 2009 में बनी थी राष्ट्रपति ना, कब बनी थी? 2007, 2007 में बनी थी। देश को पहली महिला स्पीकर मिलने में मीरा कुमार को जब स्पीकर बनी 2009, कितने साल लग गए? राष्ट्रपति मिलने में कितने साल लग गए? प्रधानमंत्री, देश की पहली महिला प्रधानमंत्री तब बन पाई जब वो किसी प्रधानमंत्री की बेटी थी। उसके बाद से तो आज तक कोई महिला प्रधानमंत्री नहीं बन पाया अपने मन से। प्रधानमंत्री की बेटी थी इसलिए तो बन गई प्रधानमंत्री। उनकी योग्यता नो डाउट कोई शक नहीं कर सकता है कि उनकी योग्यता बहुत अच्छी थी, लेकिन उनके साथ में ये भी प्लस पॉइंट था कि प्रधानमंत्री की बेटी थी। तो वुमेन एम्पावरमेंट पे ऐसे लिखने को आ जाए तो भी आप इन सब चीज़ों को प्रयोग कर सकते हैं। एक बहुत अच्छा नाम है सालुम राधा थिमरक्का, 105 साल की हैं, ये पर्यावरणविद हैं। इन्होंने संतानोत्पत्ति में असमर्थ थी, इनको क्या था ये स्टार, मतलब इनको बच्चा नहीं पैदा हो रहा था तो लोग मजाक उड़ाते थे। तो इन्होंने इस उपहास का विरोध कैसा किया कि 80 सालों में 8000 तो पेड़ लगा दिए इन्होंने। ये सबसे बुजुर्ग महिला हैं।
पाकिस्तान की इकतीस वर्षीय कार्यकर्ता हैं करीमा बलोच। बलूचिस्तान की स्वतंत्रता के लिए आंदोलन चलाती हैं तो ये तो खैर अभी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जब उस समय का परीक्षा था तब मैंने मार्क कर लिया था। ये वन लाइनर में पूछ लेगा, one belt one road O B O R China की परियोजना है। लाटविया लाटविया कहाँ पर है? ये आपका काम है, होमवर्क में आप देख लेंगे एक बार। कहाँ पे है लाटविया? ये शामिल होने वाला लेटेस्ट देश था। इससे अधिक तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ आप ये समझ सकते हैं कि वन बेल्ट वन रोड के दो तत्व हैं। जैसे देखिए, चाइना एक कंट्री है ए यहाँ पर। इसमें इसने वन बेल्ट वन रोड जो प्रोजेक्ट चलाया है, वो चलाया है, इसमें इसके दो कंपोनेंट होंगे। एक तो twenty first century maritime silk route होगा, जो समुद्र के रास्ते जाएगा, और दूसरा सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट जो उसके लैंड के रास्ते जाएगा, जैसे ताजिकिस्तान हुआ, अफ़गानिस्तान हुआ, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान। मैप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। आप ये न्यूज़ पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ लीजिएगा, एग्जाम के लिहाज से तो कोई इंपॉर्टेंट है नहीं। याद रखिएगा, दो कंपोनेंट हैं, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। कितने कंपोनेंट है, एक मरीन है, एक लैंड वाला है, ठीक है। तो अभी इंटरनेशनल हमारा एक साल का कंप्लीट हो गया। वन ईयर की इंटरनेशनल न्यूज़ हम खत्म कर चुके हैं, स्पोर्ट्स न्यूज़ हम खत्म कर चुके हैं, नेशनल न्यूज़ हम जनवरी मंथ की ख़त्म कर चुके हैं, अब हम जनवरी 2018 की ख़त्म कर चुके हैं, अब हम पिछले जो सात आठ महीने की बची उसकी नेशनल न्यूज़ कवर कर देंगे। और बचता है पर्सन इन न्यूज़। अब हम आएँगे पर्सन इन न्यूज़, एक साल की पर्सन इन न्यूज़ पूरा कवर करेंगे। वन ईयर पूरा करंट अफेयर्स ये रहेगा। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.